नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपक जैन है और मैं हूँ founder Infinity Gains LLP. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे Life Insurance Saving Plan के बारे में। जब ये प्लान लॉन्च हुआ था तो पूरी इंडस्ट्री सोच में पड़ गई थी कि ऐसा कैसे पॉसिबल है। एक बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है, एक अनबिलीवेबल प्रोडक्ट है और एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि आपका पे किया हुआ प्रीमियम पूरा पूरा रिफंड कर देता है, आपको एक sum insured coverage, death coverage भी देता है और एक रेगुलर इनकम भी देता है। तो फ्रेंड्स, आइए डिस्कशन करते हैं आज के इस वीडियो में Tata AIA life insurance company के एक बहुत ही यूनिक, बहुत ही हाई डिमांड और top selling product Fortune Guarantee Plus के बारे में। सो, अगर मैं आपसे बात करूँ तो आज हम एक कोटेशन को डिस्कशन करने वाले हैं और ये कोटेशन या इलस्ट्रेशन हमारे एक क्लाइंट हैं मिस्टर केशव त्रिपाठी जी, जो कि गुड़गांव में जॉब करते हैं। 28 साल की उम्र है इनकी और बैंकिंग सेक्टर में जॉब करते हैं ये। अ, इनका हमारे पास जब कॉल आया तो काफी डिस्कशन हुआ उनकी फाइनेंशियल प्लानिंग को लेकर। तो उनका कहना ये था कि मैं अभी 28 साल की उम्र में हूँ और अगले 10 से 12 साल जॉब में रहूँगा और तकरीबन 40 साल की उम्र के बाद मैं अपना कुछ startup स्टार्ट करना चाहूँगा। बट 40 साल के बाद क्या कोई ऐसा प्लान है जो मुझे एक रेगुलर इनकम दे पाए? तो उनकी रिक्वायरमेंट को समझते हुए हमने उनके साथ Tata AIA life insurance का Fortune Guarantee Plus plan discussion किया। तो आइए इस पूरे प्लान को बहुत डिटेल में डिस्कशन करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, Tata AIA life insurance का ये इलस्ट्रेशन है केशव त्रिपाठी जी का, और अगर आप देखेंगे तो ये एक individual non linked non participating life insurance saving plan है। तो सबसे पहले हम डिस्कशन करते हैं reasons to be connected with Tata AIA life insurance. So Tata AIA life insurance एक ट्रस्टेड ब्रांड है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो अनएक्सपेक्टेड रिटर्न्स हैं इस प्लान के अंदर, वो बाकी Life Insurance Companies भरोसा सिर्फ इसलिए कर पाई क्योंकि यहाँ पर टाटा ब्रांड है और Tata is equal to trust. 67 plus lakh families protected, 67 lakh से ज्यादा जो फैमिलीज हैं उनको tata AIA life insurance ने प्रोटेक्शन दिया है। 98.53% का क्लेम सेटलमेंट रेशियो है फाइनेंशियल ईयर 2021-2022 का, जो one of the best claim ratio life insurance industry में माना जाता है। 4 आवर्स एक्सप्रेस क्लेम सर्विस, जो भी क्लेम आते हैं उसमें 4 घंटे के अंदर अंदर क्लेम सेटलमेंट का एश्योरेंस कंपनी की तरफ से दिया जाता है। टैक्स बेनिफिट की अगर बात करें तो जो भी प्रीमियम, अ, Life Insurance के अंदर पे किया जाता है वो अंडर सेक्शन 80C के अंदर क्लेम किया जा सकता है। सो पॉलिसी डिटेल्स में बात करें तो केशव त्रिपाठी जी, जिनकी 28 साल की उम्र है, मेल है ये, और इन्होंने सिंगल लाइफ है, यानी अपने लिए इन्होंने पॉलिसी का कोटेशन लिया है। ये एक रेगुलर इनकम प्लान है और इसमें रेगुलर पे भी उनको करना होगा। So annual premium of rupees एक लाख बीस हजार for 12 years. Premium paying term PPT is 12 years और पॉलिसी टर्म इज 12 इयर्स। तो ये जो प्लान है, इस प्लान के अकॉर्डिंगली एनुअली उन्होंने डिसाइड किया था केशव त्रिपाठी जी ने कि एनुअली वो 1,20,000 रुपया पे करेंगे, नेक्स्ट 12 इयर्स तक पे करेंगे। इसमें इनके पास मंथली ऑप्शन भी अवेलेबल है, अगर वो चाहते हैं तो वो एवरी मंथ भी 10,000 रुपीस पे कर सकते हैं। तो ईयरली ये हुआ 1,20,000 रुपया और नेक्स्ट 12 इयर्स तक इनकी पॉलिसी अगर चलती है, अगर चलेगी तो इसका जो टोटल पेमेंट वो करेंगे, अ, Insurance कंपनी को वो है 14,40,000 रुपए का। सो टोटल राइडर प्रीमियम की अगर बात करें तो यहाँ पर 5 तरीके के राइडर्स अवेलेबल हैं, बट उन्होंने राइडर का ऑप्शन सेलेक्ट नहीं किया। सो व्हाट यू गेट, सबसे पहले हम बात करते हैं लाइफ कवर की। तो sum assured on death at policy inception, इसका मतलब ये है कि, अ, अगले 12 सालों तक जब तक केशव त्रिपाठी जी का प्रीमियम पे होगा तब तक उनका जो डेथ का कवरेज है वो रहेगा 15,24,000 रुपया। यानी कि अगले 12 सालों में भगवान ना करे किसी भी समय पर डेथ होती है तो उनको 15,24,000 रुपया उनके नॉमिनी को मिलेगा। सो टोटल राइडर अश्योर्ड, यहाँ पर राइडर उन्होंने नहीं लिया है।
सैंपल इलिस्ट्रेशन की अगर बात करें तो केशव त्रिपाठी जी, एज 28 साल, मेल, सिंगल लाइफ है, regular income, regular pay. So you pay total premium of rupees चौदह लाख चालीस हजार रुपया, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। चौदह लाख चालीस हजार रुपया उन्होंने अगले बारह सालों तक पे किया। आ, इस इलस्ट्रेशन से आपको ज्यादा क्लैरिटी आएगी। अभी उनकी 28 साल की उम्र है और एवरी ईयर वो एक लाख बीस हजार रुपया पे करते हैं और 40 साल की उम्र तक। सो, यहाँ पर हम लोग लास्ट बर्थडे काउंट करते हैं, तो जब तक पर्सन फोर्टी कंप्लीट नहीं करता तब तक हम उसको 39 की एज में ही मानते हैं। तो अगले 12 साल तक इन्होंने एवरी ईयर एक लाख बीस हजार रुपया पे किया, जिसका कि टोटल अमाउंट जो बैठा वो चौदह लाख चालीस हजार रुपया बैठा। इस 12 साल के समय के दौरान इनका जो लाइफ कवर रहेगा ड्यूरिंग पॉलिसी टर्म वो रहेगा पंद्रह लाख चौबीस हजार रुपए का। अब सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि जैसे ही इनका 12 साल का जो पेमेंट, प्रीमियम पेमेंट वाला टेन्योर है वो खत्म होता है, तो थर्टींथ ईयर से थर्टींथ ईयर से उनको एवरी ईयर एक लाख बावन हजार नौ सौ छिहत्तर रुपए पर एनम की इनकम स्टार्ट हो जाएगी। यस, इट्स अ अनबिलीवेबल। अगले 20 सालों तक, यानी जब केशव त्रिपाठी जी 40 साल के हो जाते हैं तो 40 के बाद 60 साल की एज तक उनको एवरी ईयर एक लाख बावन हजार नौ सौ छिहत्तर रुपए की इनकम मिलती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, और जैसे ही ये 20 साल वाला जो टेन्योर है, जो इनकम वाला जो टेन्योर है वो खत्म होता है, तो उन्होंने जो टोटल प्रीमियम पे किया था चौदह लाख चालीस हजार रुपए का, वो भी उनको वापस मिल जाएगा। सो इट्स अ अनबिलीवेबल प्रोडक्ट, जहां पर कि 12 सालों में चौदह लाख चालीस हजार रुपया केशव त्रिपाठी जी पे करेंगे, बट जो उनको टोटल रिसीव होगा कंपनी की तरफ से वो रिसीव होगा चवालीस लाख निन्यानवे हजार पांच सौ बीस रुपया। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं you get A plus B. तो यहां पर ए जो है वो टोटल प्रीमियम पेमेंट जो है वो वापस मिल जाएगा 20 साल के बाद, और उस 20 साल में एवरी ईयर एक लाख बावन हजार नौ सौ छिहत्तर रुपए पर एनम की इनकम उनको एवरी ईयर मिला करेगी।
सो राइडर डिटेल्स यहाँ पर दी हुई हैं। अगर उन्होंने राइडर ऑप्ट किया होता तो राइडर की डिटेल्स यहाँ पर आती। और अगर जैसा हमने ऑलरेडी डिस्कशन किया है कि यहाँ पर पाँच तरीके के राइडर्स अवेलेबल हैं जो कि ये ऑप्ट कर सकते थे। So term and terminal illness rider, जिसको टी टी आई राइडर भी बोलते हैं। दूसरा है accidental death benefit A D B rider, accidental total and permanent disability benefit A T P D rider, Criticare plus benefit C P B rider, Hospicare benefit H C B rider. So ये पाँचों राइडर्स को हम जल्दी ही आने वाले वीडियो में सेपरेटली बहुत डिटेल में डिस्कशन करेंगे। सो टोटल एनुअल प्रीमियम जो केशव त्रिपाठी जी का बैठा वो रहा एक लाख बीस हजार रुपया एनुअली। सो प्रीमियम डिटेल की अगर यहाँ पर बात करें, जैसा आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, so premium payment every year एक लाख बीस हजार रहेगा, सम इंश्योर्ड जिसमें रहेगा पंद्रह लाख चौबीस हजार रुपए का, प्रीमियम पेमेंट टर्म बारह साल का और पॉलिसी टर्म बारह सालों का, यानी इन बारह सालों में अगर भगवान ना करे इनकी डेथ होती है तो नॉमिनी को पंद्रह लाख चौबीस हजार रुपया मिलता है। सो फर्स्ट ईयर का जो प्रीमियम है इंक्लूडिंग जीएसटी जो कि अट्ठारह परसेंट होता है Life Insurance इंडस्ट्री में, uh, तो इनका जो फर्स्ट ईयर का प्रीमियम इनको पे करना होगा वो करना होगा एक लाख पच्चीस हजार चार सौ रुपए का, और सेकंड ईयर ऑनवर्ड्स जो इनका प्रीमियम हो जाएगा वो हो जाएगा एक लाख बाईस हजार सात सौ रुपए का। So sum assured on death at policy inception पंद्रह लाख चौबीस हजार रुपया, बारह सालों तक ये डेथ का कवरेज रहेगा। और बहुत ही यूनिक बेनिफिट है यहाँ पर, तो टोटल गारंटेड बेनिफिट जो यहाँ पर अनबिलीवेबल uh, जो रिटर्न है वो मिलने वाला है वो है चवालीस लाख निन्यानवे हजार पांच सौ बीस रुपया। So benefits available under the product की अगर बात करें तो flexibility, choose between regular income and regular income with inbuilt critical illness benefit. So ये जो प्लान हमने इलस्ट्रेशन uh, निकाला था ये regular income, regular income plan था, इसके साथ एक regular income with critical illness benefit plan भी ऑप्ट uh, किया जा सकता है। इनकम पीरियड की अगर बात करें तो choose income period from twenty to forty five years. यहाँ पर हमने uh, उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली बीस साल का जो इनकम टेन्योर था वो रखा था। इस इनकम टेन्योर को बढ़ाया भी जा सकता है जो कि बीस से पैंतालीस साल तक का इनकम टेन्योर हो सकता है। रिटर्न ऑफ प्रीमियम की अगर बात करें तो get the return of premium at the end of the income period. So जितना भी प्रीमियम इन्होंने पे किया था बारह सालों, बारह सालों में, सो वो उनको इनकम पीरियड खत्म होने के बाद पूरा का पूरा प्रीमियम रिटर्न हो जाता है। एड ऑन राइडर्स की अगर बात करें तो enhanced protection through optional riders, जैसा कि हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं, यहाँ पर पाँच राइडर्स अवेलेबल हैं जो कि इस प्लान के साथ ऑप्ट किए जा सकते हैं। So friends, I am sure ये अनबिलीवेबल प्रोडक्ट जो है Tata AIA life insurance company का Fortune Guarantee Plus आपको बहुत अच्छा लगा होगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक जरूर कर दीजिएगा। आपकी प्रोडक्ट से रिलेटेड अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स तक भी इस प्लान की इंफॉर्मेशन पहुंचानी है तो प्लीज वीडियो को शेयर जरूर कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप Tata AIA life insurance company के साथ एसोसिएट होना चाहते हैं एज अ लीडर या एज अ एडवाइजर, तो आप डिस्क्रिप्शन पर लिखे हुए नंबर्स पर हमारी टीम से कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप अपने लिए या अपने परिवार के लिए ये प्लान को परचेज करना चाहते हैं तो भी आप डिस्क्रिप्शन पर लिखे हुए नंबर्स पर हमारी टीम से कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। So friends, thank you, thank you so much for watching the video. Thank you.